छियालीस, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन एवं घटनाएँ। आंदोलन एवं घटनाएँ। एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना वर्ष अठारह संबंध विषय एवं व्यक्ति ए ओ ह्यूम बम्बई। दो, बंग भंग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन वर्ष 1905 संबंधित विषय बंगाल के विभाजन के विरुद्ध। तीन, मुस्लिम लीग की स्थापना वर्ष 1906 संबंधित विषय एवं व्यक्ति आगा खां एवं सलीम उल्ला खां, ढाका। चार, कांग्रेस का विभाजन वर्ष 1907 संबंधित विषय एवं व्यक्ति नरम एवं गरम दल में विभाजित सूरत फूट। पाँच, होम रूल आंदोलन वर्ष 1916 संबंधित विषय तिलक एवं एनी बेसेंट। छह, लखनऊ पैक्ट वर्ष दिसंबर 1916 संबंधित विषय कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच बीच समझौता। सात, मॉन्टेग्यू घोषणा वर्ष 20 अगस्त 1917 संबंधित विषय भारत मंत्री लॉर्ड मॉन्टेग्यू की घोषणा। आठ, रॉलेट एक्ट वर्ष 19 मार्च 1919 संबंधित विषय काला कानून जिसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार गिरफ़्तार किया जा सकता था। नौ, जलियांवाला बाग हत्याकांड वर्ष 13 अप्रैल 1919 संबंधित विषय जनरल डायर अमृतसर। दस, खिलाफत आंदोलन वर्ष 1920 संबंधित विषय शौकत अली और मोहम्मद अली। ग्यारह, हंटर कमेटी की रिपोर्ट प्रकाशित वर्ष 28 मई 1920 संबंधित विषय जलियांवाला बाग से संबंधित। बारह, कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन वर्ष दिसंबर 1920 संबंधित विषय असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित। पृष्ठ चौरासी। तेरह, आंदोलन एवं घटनाएँ असहयोग आंदोलन का प्रारंभ वर्ष 1 अगस्त 1920 संबंधित विषय एवं व्यक्ति महात्मा गांधी। चौदह, चौरी चौरा कांड वर्ष 5 फरवरी 1922 संबंधित विषय गोरखपुर ज़िले उत्तर प्रदेश की इस घटना के बाद असहयोग आंदोलन स्थगित। पंद्रह, स्वराज पार्टी की स्थापना वर्ष 1 जनवरी 1923 संबंधित विषय एवं व्यक्ति मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास। सोलह, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन वर्ष अक्टूबर 1924 संबंधित विषय शचीन्द्र सन्याल। सत्रह, साइमन कमीशन की नियुक्ति वर्ष 8 नवंबर 1927 संबंधित विषय जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन। 18 साइमन कमीशन का भारत आगमन वर्ष 3 फरवरी 1928 संबंधित विषय भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोध एवं उन पर लाठी प्रहार। 19 नेहरू रिपोर्ट वर्ष अगस्त 1928 संबंधित विषय पंडित मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष। 20 बारदौली सत्याग्रह वर्ष अक्टूबर 1928 संबंधित विषय गुजरात के किसानों की लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में आंदोलन। 21 लाहौर षड्यंत्र केस।
वर्ष 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस, संबंधित विषय भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली में बम फेंकना। 22 कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, वर्ष दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, संबंधित विषय पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव। तेईस स्वाधीनता दिवस की घोषणा, वर्ष दो जनवरी 1930, संबंधित विषय 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा। 24 नमक सत्याग्रह, वर्ष 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930, संबंधित विषय महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से डांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन करना। 25 सविनय अवज्ञा आंदोलन, वर्ष 6 अप्रैल 1930, संबंधित विषय सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत। 26 प्रथम गोलमेज सम्मेलन, अगस्त वर्ष 12 नवंबर 1930, संबंधित विषय प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित। 27 गांधी इरविन समझौता, वर्ष 8 मार्च 1931, संबंधित विषय महात्मा गांधी और वाइसराय इरविन के मध्य संपन्न तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने की घोषणा। 28 द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, वर्ष 7 सितंबर 1931, संबंधित विषय गांधी जी ने सम्मेलन में भाग लिया। 29 कम्युनल अवार्ड, सांप्रदायिक पंचांट, वर्ष 16 अगस्त 1932, संबंधित विषय मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करना। 30 पूना एक्ट, वर्ष सितंबर 1932, संबंधित विषय गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच एक समझौता, जिसके सांप्रदायिक पंचांट में दलितों के लिए प्रांतीय व्यवस्थापिका सभाओं में प्रारंभ में राज्यों में इकहत्तर स्थान सुरक्षित किए गए थे, जो अब बढ़ाकर 148 कर दिए गए। 31 तृतीय गोलमेज सम्मेलन, वर्ष 17 नवंबर 1932, संबंधित विषय इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। 32 कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन, वर्ष मई 1934, संबंधित विषय जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और एस एम जोशी। प्रश्न पचासी। पैंतीस फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन, वर्ष 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस, संबंधित विषय एवं व्यक्ति सुभाष चंद्र बोस। चौंतीस मुक्ति दिवस, वर्ष 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस, मुस्लिम लीग के द्वारा कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र पर मनाया गया। 35 पाकिस्तान की मांग, वर्ष 24 मार्च 1940, संबंधित विषय मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। 36 अगस्त प्रस्ताव, वर्ष 8 अगस्त 1940, संबंधित विषय एवं व्यक्ति वाइसराय लिनलिथगो। सैंतीस क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव, वर्ष मार्च 1942, संबंधित विषय स्टीफर्ड क्रिप्स। 48 भारत छोड़ो प्रस्ताव, वर्ष 8 अगस्त 1942, संबंधित विषय महात्मा गांधी। उनतालीस शिमला सम्मेलन, वर्ष 25 जून 1945, संबंधित विषय सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन। 40 नौसेना का विद्रोह, वर्ष 19 फरवरी 1946, मुंबई।
इकतालीस, प्रधानमंत्री एटली की घोषणा वर्ष 15 मार्च 1946, संबंधित विषय भारत को स्वतंत्र करने का आश्वासन। बयालीस, कैबिनेट मिशन का आगमन वर्ष 24 मार्च 1946, संबंधित विषय ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्यों Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps एवं ए बी अलेक्जेंडर का भारत आगमन। कैबिनेट मिशन योजना का प्रकाशन 16 मई 1946 को हुआ। तिरालीस, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस वर्ष 16 अगस्त 1946, संबंधित विषय मुस्लिम लीग द्वारा। चवालीस, अंतरिम सरकार की स्थापना वर्ष 2 सितंबर 1946, संबंधित विषय नेहरू प्रधानमंत्री बने। पैंतालीस, माउंटबेटन योजना वर्ष 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस, संबंधित विषय वाइसराय माउंटबेटन ने भारत विभाजन की योजना रखी। छियालीस, स्वतंत्रता की प्राप्ति वर्ष 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, संबंधित विषय भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। सैंतालीस, भारतीय गणतंत्र की स्थापना वर्ष 26 जनवरी 1950, संबंधित विषय एवं व्यक्ति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति।